जय हिंद दोस्तों, मैं मनीष कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूकेपीएससी यानी कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के न्यू रिक्रूटमेंट एपीएस यानी कि अपर निजी सचिव परीक्षा 2024 के online form fill up process के बारे में। दोस्तों फॉर्म को कैसे फिल करेंगे आपको स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके दिखाएंगे। साथ में ये भी बताएंगे कि कौन लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, अदर स्टेट वाले इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं, सारी जानकारी मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा। तो सबसे पहले दोस्तों आप आ जाइएगा यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ देखेंगे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट आपको दिखाई देगा। अब यहाँ एडवर्टाइजमेंट लिंक यहाँ पे एक आई टाइप का बना होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो इसकी नोटिफिकेशन को पहले आप डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। जैसे मैं देखिए डाउनलोड कर लेता हूँ। अब देखेंगे यहाँ पर दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट तिथि दिखाई दे रहा है इसमें, जैसे कि 18 जुलाई से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुकी है। इसकी अंतिम तिथि है 7 अगस्त 2024। अगर फॉर्म भरने में कोई गलती हुआ है तो आप 12 अगस्त 2024 से लेकर 21 अगस्त 2024 के बीच में आप इसे करेक्शन भी कर सकते हैं। अब दोस्तों स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ देखेंगे पदों की संख्या आपको दिखाई देगी जो कि निन्यानवे पद है, और जो वेतमान है आपको यहाँ से वेतमान भी देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे शैक्षिक योग्यता दिया गया है। तो यहाँ पे दिया है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी भी विश्वविद्यालय से आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है, चाहे आप बीए किए हों, बीएससी किए हों, बीकॉम किए हों, बीटेक हो, आपके पास स्नातक की डिग्री है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे फॉर्म को भरने के लिए। वही साथ में यहाँ पे देखेंगे दिया गया है हिंदी आंसू लेखन में न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट और कंप्यूटर पर हिंदी टंकण में न्यूनतम 8000 की डिप्रेशन की डिप्रेशन की प्रति घंटा। वही अंग्रेजी आंसू लेखन यानी कि स्टेनो में न्यूनतम 100 शब्द प्रति मिनट और कंप्यूटर पर अंग्रेजी टंकण में न्यूनतम 9000 की डिप्रेशन की प्रति घंटा की गति होनी चाहिए। और दोस्तों अगर आयु की बात की जाए तो यहाँ पे देखेंगे 21 से लेकर 42 वर्ष के बीच में आपकी आयु है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और भी दोस्तों यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया है जो कि बहुत महत्वपूर्ण चीज़ दिया गया है, जिसको कि आप स्वयं से पढ़ लीजिएगा स्क्रॉल करके। मैं पूरा पढ़ के बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा जा सकता है। तो चलते हैं फॉर्म फिलअप प्रोसेस पे लेके। चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपके एक सब्सक्राइब से मुझे काफ़ी खुशी मिलेगी। अब दोस्तों फॉर्म को फिल करने के लिए आ जाइएगा यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट पे। स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कुछ इन्फॉर्मेशन दिखाई देगा जिसको कि पढ़ लीजिएगा। जैसे कि यहाँ देखेंगे फ़ोटो के लिए दिया गया है, फ़ोटो आपका रंगीन होना चाहिए, 150 और गुणे 200 पिक्सल में होना चाहिए। वही हस्ताक्षर आपका 150 और 100 पिक्सल में होना चाहिए। यहाँ पे इसकी साइज़ दिया गया है, इसमें अपलोड करेंगे तभी फ़ोटो वगैरह अपलोड होगा, अन्यथा नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे बढ़ेंगे, अप्लाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा।
पेज लोडिंग लेगा। अब यहाँ पे देखेंगे कैंडिडेट नेम में अपना पूरा नाम लिखिएगा। यहाँ फादर्स हस्बैंड नेम में यहाँ पे अपने पिताजी का पूरा नाम लिख दीजिएगा। यहाँ मदर्स नेम में माताजी का नाम फिल करेंगे। यहाँ से जन्म तिथि अपना चूज़ कर लेंगे कैलेंडर के माध्यम से। यहाँ से सन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो भी आपकी सन होगा उसको चूज़ करिएगा। यहाँ से मंथ को, यहाँ से डेट को चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे जेंडर चूज़ का ऑप्शन है, अपने अकॉर्डिंग अपनी जेंडर को चूज़ कर लीजिएगा। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है, यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लेंगे, मैरिड या अनमैरिड। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे राष्ट्रीयता, तो यहाँ से भारतीय होंगे तो भारतीय पे क्लिक करिएगा, यानी ये दोनों लागू होगा नीचे का, तो इस पे चूज़ पे क्लिक करिएगा। अब देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ दिया गया है यहाँ पे आवश्यक पात्रता, तो यहाँ पे दिया गया है निम्नलिखित विकल्प में से कम से कम एक या सैनिक कल्याण बोर्ड में पंजीकरण भूतपूर्व सैनिकों के विकल्प में हाँ चुनकर आवेदन करें। तो इनमें से किसी पे हाँ आप करेंगे तभी आप एलिजिबल होंगे। जैसे कि मैं बताता हूँ, क्या आपका नाम उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी भी जिला सेवायोजन कार्यालय में पंजीकृत है, तो यहाँ पर यस और नो में आप जवाब देंगे। उसके बाद क्या आप किसी नौकरी में कार्यरत हैं, तो यहाँ पे यस और नो में आपको जवाब देना होगा। अब देखिए पूछ रहा है आपसे, क्या आपने उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से हाई स्कूल और इंटरमीडिएट या कोई अन्य समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं, तो यहाँ पे यस और नो में जवाब देना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे बढ़ेंगे, यहाँ पे दिया गया है क्या आपके माता पिता पति पत्नी उत्तराखंड राज्य में सेवारत सशस्त्र बलों अर्धसैनिक बलों के नियमित कर्मचारी हैं जिनकी सेवाओं को उत्तराखंड राज्य के बाहर स्थानांतरित नहीं किया जा सकता, तो ये आपके ऊपर लागू होगा। तो यहाँ पे यस और नो में आप जवाब दीजिएगा, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जवाब दे दीजिएगा। उसके बाद क्या आपके पति पत्नी माता पिता राज्य सरकार अर्ध सरकारी संगठन के नियमित कर्मचारी हैं जो नियमित रूप से सेवा कर रहे हैं और जिनकी सेवा को उत्तराखंड राज्य के बाहर स्थानांतरित नहीं किया जा सकता, तो यस नो में यहाँ पे जवाब देंगे। क्या आप या आपका जीवन साथी या आपके माता पिता केंद्र सरकार के संगठन, केंद्र सरकार के लोक सेवा उपक्रम के नियमित कर्मचारी हैं जो उत्तराखंड राज्य में नियमित रूप से काम कर रहे हैं जिनकी सेवाओं को उत्तराखंड राज्य के बाहर स्थानांतरित नहीं किया जा सकता, ये लागू होगा। तो यहाँ पे यस और नो में आप जवाब दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या आप उत्तराखंड के स्थायी निवासी हैं लेकिन आजीविका के उद्देश्य से उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं, तो यहाँ पे यस और नो में जवाब दीजिएगा जो आपके ऊपर लागू होगा। उसके बाद देखिए दिया है क्या आपका जीवन साथी या आपके माता पिता उत्तराखंड के स्थायी निवासी हैं लेकिन आजीविका के उद्देश्य से उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं, तो यहाँ भी आपको यस और नो में जवाब देना होगा। नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए दिया गया है उत्तराखंड अधिवासी, यानी उत्तराखंड के आप मूल निवासी होंगे तो यहाँ पर यस और नो में जवाब देना होगा।
उसके बाद नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे अपनी श्रेणी सेलेक्ट करेंगे। जैसे आप अन स्टेट के होंगे तो आप जनरल कैटेगरी में आ जाएंगे। जैसे मैं चूज़ किया हूँ, नहीं चूज़ किया हूँ तो देखिए मैं जनरल कैटेगरी में आ गया। यदि आप मान लीजिए उत्तराखंड के निवासी होंगे तो यस करिएगा। यस करेंगे तो यहाँ से आप अपनी कैटेगरी को चूज़ कर लीजिएगा, general, E W S, O B C, S C, S T जो होंगे उसको चूज़ करिएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे बढ़िएगा, अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लीजिएगा। जैसे मैं निवासी नहीं हूँ तो मैं नो ही चूज़ करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आप अनरिजर्व कैंडिडेट हो जाएंगे अदर स्टेट वाले। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए ईमेल आईडी अपना फिल कर दीजिएगा। यहाँ पे दोबारा से अपना ईमेल आईडी फिल करेंगे, मोबाइल नंबर एंटर करना है, कंफर्म मोबाइल नंबर में दोबारा से उसी मोबाइल नंबर को एंटर कर दीजिएगा। अब देखिए वर्तमान पता, तो यहाँ पे अपने विलेज का नाम लिखिएगा, एड्रेस लाइन टू में अपने पोस्ट का नाम, यहाँ से अपने राज्य को सिलेक्ट कर लीजिएगा किस राज्य के आप निवासी हैं। उसके बाद यहाँ से अपने ज़िले को चूज़ कर लीजिएगा किस ज़िले के आप निवासी हैं, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अपने ज़िले को चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे सिटी, कस्बा या गांव में आप कुछ भी लिख सकते हैं, सी आप शहर का नाम लिख सकते हैं या गांव का नाम भी लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ अपना पिन कोड एंटर कर दीजिएगा। अब देखिए पिन कोड एंटर करने के बाद ऊपर का पता आपका परमानेंट पता होगा, तो यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करिएगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद देखिए दिया है फॉर्म भरने का स्थान, आप कहाँ से फॉर्म भर रहे हैं, जिस ज़िले से फॉर्म भर रहे हैं उस ज़िले का नाम लिखिए। जैसे मैं बनारस से फॉर्म फिलिंग कर रहा हूँ तो यहाँ पे बनारस वहाँ से लिख देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ अपना पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे। पासवर्ड मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दे रहा हूँ, इस टाइप का पासवर्ड आप बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ कंफर्म पासवर्ड में दोबारा से उसी पासवर्ड को फिल करिएगा। ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है सी सी डी टू, यहाँ फिल करिएगा। उसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। सबमिट करते ही दोस्तों अब देखिए यहाँ पे दिया है you are not eligible to apply, please read the advertisement, यानी कि मैं इसके लिए एलिजिबल नहीं हूँ। यानी कि इससे सिद्ध होता है कि जो अन्य स्टेट के निवासी हैं वो इस फॉर्म को नहीं भर सकते, ओनली फॉर उत्तराखंड के निवासी ही इसको भर सकते हैं। लेकिन एक कंडीशन में अन्य स्टेट वाले भर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको ऊपर दिखा देता हूँ। जैसे कि आप वहाँ से अगर पढ़ाई किए हैं, बोर्ड का एग्ज़ाम दिए हैं, भले ही आप दूसरे राज्य के निवासी हों तो आप एलिजिबल होंगे। जैसे यहाँ देखिए दिया गया है निम्नलिखित विकल्पों में से किसी एक को चयन करना है, तो यहाँ पे हाँ में जवाब देना है, नो में जवाब नहीं देना है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ नीचे बढ़ के, मैं सेवा योजना में नो किया हूँ, किसी नौकरी में कार्यरत नो किया हूँ। लेकिन अब देखिए क्या आपने उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से हाई स्कूल और इंटरमीडिएट या कोई अन्य समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं, तो मैं यहाँ पे नो किया हूँ, लेकिन अब मैं यहाँ पे यस करता हूँ और यस करके आपको दिखा रहा हूँ कि मैं उत्तराखंड से पास हूँ हाई स्कूल इंटरमीडिएट। तो यदि आप भी ऐसा होंगे, पास होंगे या कोई लागू होगा आपके ऊपर ये सब, तो आप यस कर दीजिएगा, तब आप एलिजिबल होंगे अन्य स्टेट वाले। अब देखिए यहाँ पे सबमिट करेंगे तो यहाँ पे सबमिट हो गया और यहाँ पे आपका जानकारी शो करेगा। पढ़ते हुए नीचे स्क्रॉल करके बढ़िएगा, यहाँ देखिए चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, उसके बाद सबमिट कर दीजिएगा। यदि मान लीजिए ऊपर कोई गलती किए हैं तो नहीं मैं कुछ विवरण बदलना चाहता हूँ कि चेक बॉक्स पे टिक करिएगा और यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे क्लिक करिएगा और सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा।
क्लिक करते ही दोस्तों पेज इस प्रकार से लोडिंग लेगा। अब देखिए आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो गया। आपका ईमेल आईडी ही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। तो क्लिक here to login के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी फिल करिएगा, जो पासवर्ड आप बनाए हैं पासवर्ड को फिल कर दीजिएगा। यहाँ पे जो कैप्चा है कैप्चा को फिल करिएगा और यहाँ से लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। लॉगिन करते ही दोस्तों पेज लोडिंग लेगा। अब देखिए आपकी सारी जानकारी यहाँ पे शो करेगा जो अभी अभी आपने फिल किया है। तो पढ़ते हुए नीचे बढ़िएगा। अब देखिए यहाँ पे दिया है आवश्यक शैक्षिक योग्यता। तो ये पूछ रहा है कि आप ग्रेजुएशन पास है तो उसके बाद कंप्यूटर ज्ञान प्रारंभिक परीक्षा पास करना अनिवार्य है। यहाँ पे टाइपिंग वगैरह आपका इतना इतना सब है। तो यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करिएगा, टिक कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए क्वालिफिकेशन चूज़ कैसे करना है, क्लिक करेंगे। यहाँ पे हाई स्कूल को पहले चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद डिग्री नाम पे क्लिक करेंगे, हाई स्कूल को चूज़ करिएगा फिर से। अब किस राज्य से आप हाई स्कूल पास किए हैं उस राज्य को आपको चूज़ कर लेना होगा। तो इस प्रकार से जो है अपना राज्य को आप चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद बोर्ड यूनिवर्सिटी पे क्लिक करेंगे तो जिस भी बोर्ड से आप पास किए हैं हाई स्कूल, अपने बोर्ड को यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब उत्तीर्ण होने का वर्ष क्या है तो क्लिक करेंगे तो यहाँ कैलेंडर के माध्यम से आप चूज़ कर सकते हैं कि किस सन में आपने हाई स्कूल की परीक्षा पास किए हैं। इस प्रकार से चूज़ कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट सब्जेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक करेंगे, यहाँ से हाई स्कूल सब्जेक्ट को चूज़ कर लीजिएगा। अंक के प्रकार पे क्लिक करेंगे, सी जी पी ए होगा, मार्क या ग्रेड, तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करिएगा। जैसे मार्क होगा तो मार्क्स को क्लिक करिएगा। ऑप्टेन मार्क में कितना नंबर पाए हैं उसको फिल करेंगे। मैक्सिमम मार्क में कितने पूर्णांक का था पूर्णांक को फिल कर दीजिएगा। अब यहाँ पे परसेंटेज आपका देखिए ऑटोमेटिक शो कर देगा। ऐड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये आपका ऐड हो जाएगा। यहाँ देखिए हाई स्कूल की जानकारी मेरा सुरक्षित हो गया, सेव हो गया। उसके बाद दोस्तों इसी प्रकार से क्लिक करके इंटरमीडिएट चूज़ करिएगा, उसकी जानकारी फिल करके ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद फिर यहाँ पे ग्रेजुएशन को सिलेक्ट करके ग्रेजुएशन की जानकारी दे दीजिएगा। सेम प्रोसेस है आप दे सकते हैं, जैसे मैं हाई स्कूल में बताया वैसे ही प्रोसेस है, इसका भी थोड़ा सा चेंजेस होगा। उसके बाद देखिए यहाँ दोस्तों मैं अपना दे चुका हूँ सब चीज़ जानकारी ग्रेजुएशन का, हाई स्कूल का। इस प्रकार से आप भी जो है दे दीजिएगा। यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट चूज़ का ऑप्शन मिलेगा आपको ग्रेजुएशन में, जो मैं यहाँ पे तीन सब्जेक्ट चूज़ किया हूँ जो मेरा ग्रेजुएशन में था। तो इस प्रकार से आप चूज़ करके यहाँ पे सेव ऐड कर दीजिएगा शैक्षिक योग्यता को। उसके बाद आगे बढ़िएगा। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पूछेगा आपसे क्या आपने प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की है, तो यस नो में जवाब देंगे। एनसीसी बी सर्टिफिकेट होगा तो यस नो में जवाब देना है। एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होगा तो यस नो में जवाब देंगे। पूछेगा क्या आपको न्यूनतम सौ शब्द प्रति मिनट की गति के साथ अंग्रेजी शॉर्ट हैंड ज्ञान है, यदि होगा तो यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे यस नो में जवाब दीजिएगा। तो यहाँ पे यस ही कर दीजिएगा, नो नहीं करिएगा। आगे बढ़िएगा, यहाँ देखिए परीक्षा केंद्र चूज़ करने के लिए एक ही सेंटर बनाया है हरिद्वार, यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। क्या आपके खिलाफ कोई आपराधिक मामला लंबित है, तो यहाँ पे यस नो में जवाब देंगे। क्या UKPSC या या अन्य लोक सेवा आयोग द्वारा आपका जो है ब्लैक लिस्टेड आप कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पे यस और नो में जवाब देना होगा। उसके बाद यहाँ देखेंगे अभ्यर्थी आईडी प्रमाण पत्र पे क्लिक करेंगे तो आधार कार्ड होगा, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड, तो जो भी इसमें से आईडी होगा उसको सिलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे आईडी प्रूफ नंबर को दे दीजिएगा। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करके आगे बढ़िएगा। कंटिन्यू करेंगे दोस्तों पेज लोडिंग लेगा। अब यहाँ देखिए आप आएंगे अपलोडिंग के ऑप्शन पे, तो मैं पहले ही इसका जो है गाइडलाइन बता चुका हूँ। तो यहाँ चूज़ फाइल के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, आपको ये ले जाएगा आपके गैलरी में, जहाँ कहीं भी फ़ोटो होगा वहाँ से आप चूज़ कर लीजिएगा। इस प्रकार से आपका फ़ोटो वगैरह लग जाएगा। मैं यहाँ पे देखिए फ़ोटो वगैरह अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। अपलोड करने के बाद यहाँ स्क्रॉल करके नीचे बढ़िएगा। नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद फिर यहाँ डिक्लेरेशन मिलेगा आपको, चेकबॉक्स पे टिक करिएगा और फिर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। पेज लोडिंग लेगा आपका इस प्रकार से। अब देखिए आपकी यहाँ पे फ़ीस आपके कैटेगरी वाइज ऊपर शो करेगा, कितना फ़ीस कटेगा। तो अनरिजर्व कैंडिडेट में हूँ तो इस प्रकार से आपका फ़ीस शो करेगा। स्क्रॉल करके बढ़िएगा, आपकी सारी जानकारी नीचे इसमें दिखाई देगा। पढ़ते हुए बढ़िएगा, सब सही सही आपने फिल किया है कि नहीं, ठीक है, ध्यानपूर्वक नीचे बढ़िएगा। उसके बाद यहाँ देखेंगे दोनों चेकबॉक्स पे टिक कर दीजिएगा। यहाँ पे दोनों चेकबॉक्स पे टिक करना है। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, यहाँ प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर कोई गलती होगा तो बैक एंड एडिट कर सकते हैं, नहीं तो सही होगा तो प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़िएगा। प्रोसीड करेंगे, फिर आपका यहाँ पे कुछ इस प्रकार से शो करेगा फ़ोटो के साथ इंफॉर्मेशन। इसको स्क्रॉल करके आप नीचे बढ़ जाइएगा। नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए पे नाउ का ऑप्शन मिलेगा, पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये आपको रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट के लिए। तो यहाँ पे देखिए पेमेंट का गेटवे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे credit card, debit card, net banking, UPI, तो जिससे भी आसान होगा आपके लिए उससे पेमेंट कर दीजिएगा। पेमेंट आपका जब सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपको रिडायरेक्ट कर देगा ये प्रिंट आउट के लिए, आप अपना प्रिंट आउट ले लीजिएगा। इस प्रकार से आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो आशा करूंगा दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।